आज की मेरी स्पेशल recipe है Usal Pav, जो Maharastra की बहुत फेमस recipe है, जो एकदम चटपटी होती है, हल्की सी खट्टी होती है, पाव के साथ खाई जाती है और बहुत ही सिंपल तरीके से बनती है। ज़्यादा तामझाम करने की आपको ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। आइए शुरू करते हैं। Welcome to my channel foodwithsisters। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक सफ़ेद मटर ली है। ये 250 ग्राम मटर है। इसको मैंने रात भर पानी में सोक किया है और इसको हम बॉईल करेंगे। बॉईल करने के लिए मैंने यहाँ पे कुकर लिया है। कुकर में अपनी जो है मटर है वो मैंने डाल दी है। इसमें हम वन टीस्पून जैसा सॉल्ट डालेंगे और इसमें मैंने ढाई कप पानी लिया है। ढाई कप पानी डालेंगे इसमें। जो हमारे वन कप का मटर का मेज़रमेंट है उसके हिसाब से हम पानी डालेंगे। बस ढाई कप पानी आपने इसमें डाल दिया है। अब हम कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और इसमें हम मीडियम फ्लेम पे हम चार से पाँच सीटी लगाएंगे। देखिए हमारी मटर भी रेडी हो गई है। इसको अच्छे से ठंडा होने दें, फिर आप कुकर खोलें। मटर चेक कर लेते हैं, हमारी मटर अच्छे से हो गई है। कोई भी एक्स्ट्रा सोवर डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने इसको ऑलरेडी रात भर भिगोया है, तो मटर ऑलरेडी अपनी साइज़ की डबल हो गई है, मतलब अच्छे से फूल गई है। तो बॉईल करने में हमें ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। देखिए इतने प्रॉपर अच्छे से बॉईल हो गई है। अब हम उसल का मसाला रेडी करेंगे। मसाले के लिए मैंने एक पैन में आठ लौंग ली हैं, दस ब्लैक पेपर ली हैं, तीन सूखी लाल मिर्च ली हैं और फिर मैंने कोरिएंडर सीड्स लिया है, एक तेज़पात का पत्ता लिया है और मैंने लिया है इसमें सौंफ। इसका मेज़रमेंट मैंने ऑलरेडी स्क्रीन पर दिया हुआ है। फिर इसको हम अच्छा ड्राई रोस्ट करेंगे। इसका कलर चेंज होने तक इसको रोस्ट करेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे सेसम सीड्स जो मैंने वन टेबल स्पून ली है। गैस का फ्लेम हम एकदम लो कर देंगे क्योंकि तिल है वो बहुत जल्दी रोस्ट हो जाते हैं। और फिर हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। देखिए हमारे सारे मसाले अच्छे से भुन गए हैं। इसको हम एक जार में ट्रांसफ़र करेंगे। ट्रांसफ़र करके इसको रूम टेम्परेचर तक ठंडा करेंगे और इसको एक अच्छा से एक फ़ाइन पाउडर बना लेंगे जो हम हमारी उसल की recipe में यूज़ करेंगे। आप चाहें तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, आप चाहें तो किसी और सब्ज़ी में भी इसको यूज़ कर सकते हैं। आ, मैंने सेम पैन लिया है। सेम पैन में मैंने थ्री टेबल स्पून ऑयल लिया है। ऑयल अच्छे से गर्म होगा, पिंच ऑफ हींग डालेंगे, हाफ टी स्पून जीरा डालेंगे। जब हमारा तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा हम इसमें जीरा ऐड करेंगे। मैंने हाफ टी स्पून जीरा लिया है। फिर मैंने वन टीस्पून जैसा अदरक कद्दूकस कर लिया है। अदरक का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। एंड मैंने दो से तीन ग्रीन चिलीज़ ली हैं जो मैंने महीन महीन चॉप कर ली हैं। उससे जो है वो थोड़ा स्पाइसी रहता है तो इसमें ग्रीन चिलीज़ और रेड चिलीज़ का यूज़ हम थोड़ा सा ज़्यादा करेंगे। जो हमारी अदरक और जो हरी मिर्चें अच्छे से भुन जाए, खुशबू आने लगे, हम इसमें टमाटर प्यूरी डालेंगे। मैंने दो टमाटर की प्यूरी बनाई है, वो हम इसमें डालेंगे। सिंपल से हमने टमाटर को कट करके पीस लिया है थोड़े से पानी के साथ। फिर हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी। हल्दी मैंने हाफ टी स्पून डाला है और वन टू टी स्पून मैंने इसमें रेड चिली पाउडर डाला है।
इससे थोड़ा कलर भी अच्छा आएगा और थोड़ा स्पाइसीनेस भी बढ़ेगी। दो मिनट तक हम इस ग्रेवी को भूनेंगे, तब तक थोड़ा जब तक इसका तेल जो है वो साइड से किनारे पे ना आ जाए। एक से दो मिनट हो गया है। अब हमने जो इसका मसाला बनाया था usalmasala, वो हम इसमें डालेंगे। मैंने इसमें थ्री टीस्पून मसाला डाला है। आप आपके स्वाद के अकॉर्डिंग इसमें मसाला और भी डाल सकते हैं। बस इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस मसाले का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। खड़े मसाले हैं, उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। जब आप डालेंगे तो आपकी किचन में एकदम खुशबू खुशबू हो जाएगी, क्योंकि इसकी स्मेल भी बहुत अच्छी है। इस तरह से हम इसको एक या दो मिनट और भुनेंगे। गैस का फ्लेम आप कम ज़्यादा करते रहेंगे, ऐसा नहीं है कि हाई ही रहेगा। अब मैंने गैस का फ्लेम एकदम लो कर दिया है। इसमें जो हमारी बॉयल मटर है वो हम डालेंगे। अभी ये थोड़ी थिक है, अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए कलर आपको अभी से ही दिख रहा होगा, इसका कलर कितना अच्छा आया है, एकदम रेड रेड स्पाइसी तो दिख रहा है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम कर लेंगे इस जगह पे। अब हम इसमें डालेंगे सॉल्ट। हमने इसमें अभी तक सॉल्ट ऐड नहीं किया है। इसमें मैंने वन टीस्पून भर के इसमें सॉल्ट डाल दिया है। हमने सिर्फ बॉइलिंग करते टाइम पे ही हमने इसमें सॉल्ट डाला था। अच्छा, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे पानी। मैंने इसमें आधे कप से थोड़ा ज़्यादा पानी ऐड किया है। आप चाहें तो अपनी ग्रेवी के अकॉर्डिंग इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। ये थोड़ा पतला ही रखा जाता है, क्योंकि इसमें ऊपर से हम नमकीन, आपकी बूंदी, मसाला बूंदी, प्याज वगैरह डाल के खाएंगे। इसको थोड़ा हम पतला ही रखेंगे। फिर मैंने इसमें आमचूर यूज़ किया है। आप चाहें तो नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने वन टीस्पून भर के इसमें अच्छे से आमचूर पाउडर डाला हुआ है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बॉयल आने देंगे। अब हम इसको कवर करेंगे। कवर करके दो से तीन मिनट तक इसको हम मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पकने देंगे, ताकि इसके सारे फ्लेवर्स हैं वो अच्छे से उभर के आएँ। देखिए ग्रेवी हमारी पक गई है, रेडी हो गई है। इस तरह से इतना पतला रखा है मैंने, क्योंकि अब ये ठंडी हो जाएगी तो थोड़ी सी और ग्रेवी गाढ़ी हो जाएगी। बस इसको फ्रेश कोरिएंडर के साथ सर्व करेंगे, डालेंगे और इसको देखिए कितना मस्त कलर आया है और ग्रेवी एकदम परफेक्ट बनी है सब्ज़ी। अब हम इसमें इसको सर्व करेंगे पाव हमारे नमकीन के साथ और थोड़ी सी प्याज के साथ सर्व कीजिए। और आपको, आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा, ये बहुत जल्दी बनती है और खाने में उतनी ही टेस्टी लगती है। आपको मेरी recipe कैसी कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैंने थोड़ा सा गार्निश किया है इसको प्याज और रतलामी सेव के साथ। और आपको मेरी recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।